नमस्कार सर, सर में के बीसी से बात कर रहा हूँ कौन बनेगा करोड़ भती कस्टमर आफिस सर आपके लिए इन्फॉमेशन गोड़ नियूज जानकारी है सर आप जो अपने मुबाइल के अंदर स्विम चला रहे हो जिस नमबर का आपके पास वाटस अप चल रहा है सर हमारी कमपनी की तरफ से आपके इसी वाटस अप नमबर पे 25 लाग रुपे की सर आपकी लौटरी निगली है सर आपको और आपकी फैमली को के बीसी से कांगराचिलेशन की अदाई पेश करती है सर में आपको बता दू के आपके इस नमबर पे लौटरी कहां से और कैसे लगी है हमारी कमपनी की तरफ से 5000 नमबरों का पाटी स्पेड किया गया था जिसमें एरटल, वोड़ाफून, आईडिया, बियसनल और जियो कमपनी 5000 नमबरों में से कमपनी ने आपका नमबर चुना है जिस नमबर का आप वट्सप चला रहे हो आपके इसी नमबर पे 25 लाग रुबे की लौटरी है सर मैं आपको बता दू यह लौटरी आपको कहां से और कैसे रसीव होगी सर मैंने आपकी वट्सप पे लौटरी की कुछ डिटियल्स बगरा भीजी है डिटियल्स के अंदर एक मैनेजर का नमबर है सर आपने उस नमबर को अपने मुबाइल के अंदर सेफ करना है सेफ करने के बाद आपने उस नमबर पे वट्सप कॉल करनी है अगर आप उस नमबर पे नार्मल sim call करोगे तो sir आपकी sim call नहीं होगी आपकी उस नमबर पे finally whatsapp call होगी जैसे आप manager को whatsapp call करोगे जुख दो पैसा हो लाए इस कभी को आपज हुपूख भौ और ए हो सब्ते हैं ने हमस्त्राइड आपकर सुप्सेजिस कंच तेर ड economics ंब्ला भो ने। को हाँ जी यह मतलब लट्री कैसे लगा अरे कहना क्या चाहते हो आप इंगी के वीची ने हैपी न्यू येर के मौके पर रही का लगी दो करवाए था तब माम वर्ट्सएप नमरों का बांच अजान नमरों का लगी दो था जिसमें से 25 कस्टमर लॉक विनर आए जिनमें आप का नमबर भागी चाली रहा है अभी बजाएगा ना भीड़ो पेले जिन आगे निगा ली अच्छा जी ये सर अभी जैस्ट मुझी यह बताएं कौन से बैंक में आपका खाता है इस पर अपना माउं टांसफर करवाना चाहरे हैं इसलिए समझरें पास्बुक फोटो और उनका एक फोटो भेज के जल्दी से मुझे कॉल लगाना है ठीक है और बिल्कुल लोट्री के बारे में केरफुली रहना है आपने लोट्री के बारे में पबलिक सिटी शो बाजी चर्चा बाजी नहीं करनी क्योंकि अब आपका ये सिम सो दो सो कानी ये 25 लाग का है ठीक है ओ नो जी बिल्कुल सिधा रहना है आपने ठीक है तो जल्दी से अपनी पास्बुक फोटो और अपना फोटो भेज के कॉल करो ठीक है ठीक है ठीक है ऐसे हालात में बहतर यही है कि वक्त रहते हैं इनसान सतर्क होकर अपने जजबात को काबू में रखकर अपने कदम पीछे हटा ले और अपनी जिन्दगी को एक नई दिशा की तरफ मोड़ने की कोशिश करें